नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. चुनाव एक ऐसा मौका होता है जब सरकारें और राजनीतिक दल सारे के सारे सुपर एक्टिव होते हैं। चुनाव के जब नतीजे आने होते हैं तो उस दिन तमाम राजनीतिक दलों की, तमाम बड़े नेताओं की, तमाम प्रत्याशियों की धड़कनें तेज रहती हैं। उससे पहले का माहौल बिल्कुल कुछ होता है और जिस दिन नतीजे आ रहे होते हैं उसका इंतजार पूरा देश कर रहा होता है और नतीजों को अगर सेमीफाइनल मान लिया जाता है तो उत्साह और भी ज्यादा बढ़ा हुआ होता है, बेचैनी और भी ज्यादा बढ़ी हुई होती है। तीन दिसंबर को चुनाव के नतीजे आएंगे जो पांच राज्यों में विधानसभा के चुनाव हुए, चाहे राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, तेलंगाना हो या छत्तीसगढ़ हो या नॉर्थ ईस्ट का राज्य हो। कहीं पर किसकी सरकार है और किसकी सरकार बनेगी, किसको कितनी सीटें मिलेंगी, इसका कुछ आकलन कई बार एग्जिट पोल भी करते हैं, लेकिन एग्जिट पोल कई बार फेल भी हो जाते हैं। लेकिन बात यहां पर यह है कि नतीजों के बाद क्या, हम लोग लगातार पिछले कुछ महीनों से सुन रहे हैं कि उत्तराखंड की राजनीति की नजरें भी पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजों पर ही टिकी हुई है। यानी जो नतीजे आएंगे उसके बाद राज्य की एक दशा और दिशा तय होगी, क्योंकि इसके बाद lok sabha की तैयारी पूरे देश भर में होगी और तमाम राजनीतिक दल सक्रिय हो जाएंगे lok sabha चुनाव के लिए। bjp का जो शीर्ष नेतृत्व है उसको उत्तराखंड ही नहीं, मतलब जहां चुनाव हो रहे हैं वहां तो अपने समीकरण साधने ही हैं, चाहे वो विधानसभा के हैं या नतीजों के बाद। जहां चुनाव नहीं भी हो रहे हैं वहां पर भी अलग-अलग समीकरणों को साधना है। कई लोगों को जिम्मेदारी दी जानी है और कई लोगों को जिम्मेदारी से मुक्त भी किया जाता है। कई जगह मंत्रिमंडल के विस्तार की सुगबुगाहट अलग-अलग तरीके से होती है, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो और चाहे वो उत्तराखंड हो। मंत्रिमंडल विस्तार लंबे समय से लंबित है। कई लोग कह रहे हैं कि मंत्रिमंडल विस्तार जो है वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी समीकरण के कारण उलझा हुआ है, अटका हुआ है। कई बार दायित्वों की बात आती है, वो भी किसी ना किसी कारण से अलग-अलग प्रदेशों में अलग-अलग कारणों से रुके हुए हैं, उत्तराखंड में भी रुके हुए हैं। पांच राज्यों के नतीजे आने के बाद उत्तराखंड के सियासी माहौल में भी एक गर्मी आएगी, क्योंकि उत्तराखंड में चाहे वो मंत्रिमंडल का विस्तार हो, चाहे वो दायित्वों का वितरण हो, चाहे lok sabha के प्रत्याशियों की दौड़ हो, और lok sabha के चुनाव के साथ-साथ राज्यसभा के चुनाव पर भी कई लोगों की नजरें हैं।
भागम भाग, दौड़ा दौड़ी खूब दिखाई देने लगी है नेताओं की। अपने अपने संभावित संसदीय क्षेत्रों की तरफ नेता भागते हुए नजर आए हैं। और इस बार हमने दीपावली और दीपावली के बाद देखा कि कई मंत्री और कई विधायक, कई राजनीतिक व्यक्ति अपने अपने गृह क्षेत्रों में धूमधाम से मेले आयोजित करते हुए देखे गए, सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित करते हुए देखे गए, जो इससे पहले बहुत आसानी से दिखाई नहीं दिया करता था। आकलन ये लगाया जा रहा है कि अपनी को मजबूत बनाने के लिए ये सारे हथकंडे अपनाए जा रहे हैं। उत्तराखंड का सियासी माहौल 3 दिसंबर के बाद किस करवट बैठेगा, इसका इंतजार हम भी कर रहे हैं। यह देखना काफी महत्वपूर्ण होगा कि जो प्रत्याशी lok sabha चुनाव की तैयारी कर रहे हैं उनके गुट को कितनी तवज्जो दी जाती है। यह देखना काफी महत्वपूर्ण होगा कि जो दावेदार हैं अलग-अलग चीजों के, चाहे मंत्रिमंडल में शामिल होने के हों, चाहे जो विधायक नहीं है उन्हें दायित्व दिए जाने के हैं, उस दिशा में सरकारें क्या फैसला लेती हैं। सरकारें का जब मैं शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं तो उत्तराखंड सरकार ही नहीं, दिल्ली की सरकार, केंद्र की सरकार को भी उसमें शामिल किया जाता है, क्योंकि उत्तराखंड में कोई भी फैसला बिना केंद्र की सहमति के होता नहीं है। और हमारे आकलन के साथ-साथ कई राजनीतिक, चाहे वो bjp के हैं चाहे कांग्रेस, उन सबकी नजरें इन चुनाव पर हैं। इस चुनाव के नतीजे के बाद lok sabha में किस तरीके की रणनीति अपनानी है उत्तराखंड के संदर्भ में भी, उस पर भी सबका ध्यान केंद्रित है। तो इंतजार हमें भी है, पहले एग्जिट पोल का और उसके बाद वास्तविक नतीजों का, क्योंकि एग्जिट पोल के नतीजे कई बार फेल भी हो जाते हैं। वास्तविक नतीजों का इंतजार हम सबको करना होगा। अभी के लिए साथियों इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। नमस्कार।